विक्रम सम्वत बेहजार बार इस्वी सन उग्णिसो पंचावन छप्पन कार्तक्वद पाचम जिन मंदिर ने विशाल ने उन्नत शिकर्वद्ध करवा ग्नानावतारी गुरुदेव श्वीनी मंगल उपस्थितीमा तेमज भक्तो ना मंगल गीत ने गगन गुंजी जैकारा वच्चे पुज बहन श्री बेनना सुहस्ते शिला न्यास थाये छे भाव भीना द्रश्य थी मुमुक्षुओना रदय आनंद थी नाची उठे छे ने गगन भेदी हर्ष नाद करे छे पोश सुद एकम भक्तो ना जीवन मा वैराग्यनु सिंचन करनार गुरुदेव श्र एक मुमुक्षु बहन नी अंतिम स्थिती होवा थी दर्शन देवा पधारे छे अने संबोधन करे छे आ देह श्वास ने आकुलता ए त्रणे थी जुदो आत्मा ग्नान दर्शन ने आनंद ए त्रण स्वरूप छे तेनू लक्ष राखू अहो अशरण संसार मा नी शीतलवानी छायाज शरण भूत छे। गुण रत्न भरपूर गुरुदेव श्वी नी एक महान भेट तेमज जैन साहित्ते मां एक अमूल्य प्रकाशन एवुँ ग्नान स्वभाव और ग्नेय स्वभाव ए नामनू पुस्तक हिंदी मां प्रकाशित थाए छे। सुखनों राज मार्ग बताप्तूं शास्त्र श्री समय सार्जी उपरना स्वरूप जीवन जीवनार गुरु राजना अग्यार मीवारना प्रवचनों आजे शरू थाए छे। आ पर्मागम गम्मे तेतलीवार वन्चाय तो पन शोताने वक्तानों रस वत्तों जाय छे। आ समय सार्णी कोई अध्भुत विशिष्ट ताचे चमतकार छे। वैशाक सुद बीज आजना मंगल दिने मंगल सुप्रभाते मंगल घंट नादने वाजिंत्रो वडे भक्त मंडल जेमनों भेटो थवोपन दुरलब छे। वा कहन गुरुदेवना सर्सट मां जन्मोचब नी सूचना आपे छे। जन्म वधाई गीतो गातां-गातां मुमुक्षो देवशास्त्र गुरु दर्शने आवे छे। स्वाध्याय मंदिरने त्रोण प्रदक्षिना फरे छे। अने भक्तो सर्वस्व उपकारी गुरुराज प्रत्ते उपकार भावना व्यक्त करे छे। स्वरूप आरामी गुरुवर्यनों बाह्यांतर वैभव त्रिकाल जैवंत वर्तों के जेथी अमोने जिनेंद्र देव, जिनालय, जिनवानी ने आत्मदेव मलया। अमोने सम्यक मारगे दोरी जनार हे गुरुराज आप धन्य छो के जेओ तत्व चिंतन पूर्ण वैराग्य मैं धे लक्षी जीवन जीवी रहां छो। अपूर्व वानी प्रकाशक हे गुरुदेव, आत्माने स्पर्शी ने आवती आपनी वानी अमारा आत्माने पन स्पर्शी जाय छे। आपनी अद्भुत्मानी ना प्रतापे संयोग परिवर्तन के मृत्यु समय जीवन मा शान्तीज रह छे। हे अनेक आत्मार्थियोना जीवन आधार भव ब्रमन थी थाकेला भव्योना विश्रामस्थान आपच्छो। धर्म रंग थी रंगायलू आप श्रीनू सहज जीवन अंतर नजर थी जोवामा आवे तोज ख्यालमा आवे वूँछे। हे परम प्रभावी शासन रत्न आप अंतरसाधनाथी ओपता सर्वांगे शोभता मुक्तिमंडप रोपता प्रभावशाली संत छो। हे जिन शासन ना अनमोल रत्न प्रभुताना पंथे चड़ेलाएवा आप अम आत्मा मा प्रभुतानी स्थापना करो छो ने फर्मावो छो। हे भाई तारे जैन शासन नू सेवन करवू होय तो राग नू सेवन छोड। तने कर्म रखड़ावे नहीं ने भगवान तारे नहीं। धर्म तेने कहवाए कि जेनाथी भव नो अंत आवे। हे जीव तारा आत्मा मा एक वार सर्वग्नता नो रंग चड़ाव। वैशाक सुदबीज इतले अनाथना नाथनो अवतार दिन। शान्तिदाता संतनी निश्राविना बद्धा जिगनासु अना थता। हवे आ संतनी पद्रामनी थतां आत्म हितार्थी जीवोए जेटलो लई शकाय एटलो लाव लेवा जेवो छे। विवेकी जनों आवा अवसर मा प्रमाद करता न थी। जिन शासन्ना अति मूल्यवान आ रत्नने विभूतिने जगत पार्खे ओडखे एज अविलाशा छे। भाव विनाना शुष्क क्रियाकांड मा जैन धर्म मनाई रहयो छे। त्यारे सहजानंद मै आत्मानों अनुभव ते जैन धर्म छे। एवी जोरदार घोशना करी साधनामा अनुरक्त एवा गुरुदेव श्रीये बद्धाने पुरुशार्थ करवा प्रेर्यां छे। तत्वने दांडी पीटी ने जाहेर करती सम्यकत्व परिणत गुरुवर्यनी स्वानुभव रस जहरती वानी पात्र जीवोना रदैमा सोसर्वट उत्री गई छे। अने तेओ हितना मार्गे आवी रहा छे। हवे मुक्ति मार्ग प्रकाशित थयो छे, शासन मा नूतन तेज प्रक्टियू छे। आनंद धाम आत्मा माथी सहज जर्ती प्रचुर आनंद मैं मुनी दशाना दर्शन तु दूर रहा, ए दशानु यथार्थ निरूपन करनार सत्पुरुश्पन क्यांजोवा मळे छे। आरी ते सत्संग नो योग थवू दुरलव छे त्यारे, तेमज कशाय थी बलबलता काल मा, गुरुवर्य ना प्रतापे, तीर्थ दाम सोन गढ़ मा, अध्यात्म ग्नान ना शीतल जड़नो जोरदार फुवारो उछली रहो छे, अने तेना चांटना, आक्खा भारत मा, अ अधरवार पण भावे उपासवा योग्य छे, तथा तेना फळ रूपे ज्नाना नंद मैं संपदा प्राप्त करीलेवा जेवी छे, के ज्याव विपदानों प्रवेश न थी, ने जेनी पासे बद्धाज, बाह्य पत अपद भासे छे, हे स्वरूप दान दाता दया निध आप श्रीनी कल्यानकारी शीतलवाणीनू अमोने सदा श्रवन मननन हो ने तेमा रहला गहन भावोनू अब गाहन हो। वैशाक सुद्ध चौदस अद्धुत अने सफल जीवन जीवनार ग्नान दाता गुरुराज ना श्री प्रवचन सार्जी उपरना त्री जीवार ना प्रवचनों पूर्ण थाये छे, अने वैशाक वदे कम थी श्री पूज पाद आजारे रचित श्री समाधी शतक उपरना सनमार्ग दर्शी प्रव सहित समस्त मुमुक्ष मंडर ना भाई बहनों भक्ति गाता गाता उत्साथ ही श्रम यग्नमा भागले छे, पूज गुरुदेव श्रीपन आ बे दिवस प्रवचन बंध राखे छे, श्रावन सुद एकम, अनेक भक्तों ने घणा वकत्ति परमशद्धे गुरुदेव श् शाश्वत सिध्धी धाम, श्री सम्मेद शिखरजीनी यात्रा करवानी रदैगत भावना हती, आजे मुक्ति पुरी ना यात्रिक, गुरुराज ए भावना फळी भूत्त थाए, एवा निर्णैनी जाहरात वपूर ना भक्ति पछी करे छे, आ सुवर्ण वचनों सामणता जोरदार जैकार गजावी ने भक्तो तेने वधावी ले छे औने आनंद हर्ष व्यक्त करे छे, सर्व भक्तो ना हैया यात्रा करवा थनगनी उठे छे ने पुलकित थाई जाये छे, भारत भर्मा आ शुब संदेश पहुचे छे औने त्याथी पन खुशाली ना तार पत् समाधी तंत्र उपर ना स्वानुभव विधिदर्षक प्रवचनों पूर्ण ताने पामे छे, अने पीजे दिवसे तेज आचारे विरचित श्री इष्टो पदेश उपर ना प्रवचनों नो प्रारंब थाये छे। श्रावन वद ग्यारस मुमुक्षुओना महा भाग्ये जेओ श्री नो पंचम कालमा योग बन्यों छे, एवा अजोड गुरुदेव श्री, श्री मान तुंगा चारे रचित, भक्तामर स्तोत्र उपर उपशान्त भक्तिरस जर्ता, तेम जाने के आदिनात, तथा आचारे देव नजर समक्ष बिराजता होय एवा भाव जगार्ता प्रवचनों आपे छे, भादर्वा सूध पाँचम, पर्यूशन पर्वनों प्रथम दिवस, उत्तम ख्षमा धर्म दिन, तारीक 9.9.956, आजे आवा विलासी कालमा जेनी कल्पना करवी पन मुश्केल छे, एवी घटना घटे छे, अने ते छे, चऊद कुमारी का बहनों नी ब्रह्म चर्य प्रतिग्णा, जैन जगतनों आ विरल ने गवरव लेवा जेवो प्रसंग छे, बाल ब्रह्म चारी गुरुराज, स्वयम आत्मानु भव करी, ग्नान मूर्ती आत्माना दर्शन क्यविरी ते था तेनों उपाय बतावतों पावन उप्तेश एक धारो आपे छे, जेना पुनित प्रतापे, अनेका नेक जिग्नासू, आत्म प्राप्तिनी भावना थी, तेनीज गड मथल करे छे, तत्वना वांचन, विचार, मन्थन करी, स्वानु भूतिनी जंखना करे छे, आथीज, न नेंद्र पूजन पछी, बैंड बाजा सहित, जिनवानी नी रथ यात्रा आख्खा गाम मा फरे छे, प्रवचन मंडप मा शुद्धात्म तत्व विग्नानी गुरुवर्ना व्याक्यान पछी, आजीवन ब्रह्म चर्य व्रत्नी प्रतिग्ना लेवा, एक साथे चौद बह नो उभात हाये छे, त्यारे वीरता ने वैराग्यानू अनुखूंत्रश्य सर जाये छे, जाने के तेव गुरुवानी रूपी तीर वडे कामदेवने जीती ने वैराग्यानी विजय पता का फरकाब वा तयार थाया छे, गुरु मुखे थी असंगी चैतन्य तत्वना रक्ती छे, जहां पुरुशार्थ वडे दशानी दिशा पल्टावानों प्रैत्न थाये छे, त्यां राग्यानों विशय पन बगली जाये छे, अने तेथी आवा भाव हट वगर आवी जाये छे, यथार्थ तत्वनी रुची पूर्वक व्रत धारण करवाना प्रसंगों बहु विरल बने छे, तेमानों आ एक प्रसंग छे, प्रचंग इंद्रीय लोलुपताना वातावरण मा लगभग अशक्य लागती वात ग्नानी ना समागम मा केवी सुगम बनी जाये छे, तेनु आ प्रत्यक्ष उदाहरण छे, आत्मसपर्शी गुरुमानिये अनेक ना ज सतना शरणे संपूर्ण जीवन समर्पण करवानी ताकात प्रक्टावी छे, तेओने ग्नानियोनी शीतल छायामा वात्सल्य भरी हूफ थी विश्वास आवेव छे, के आ भव संसारना भोगने खातर न थी, पन आत्महित माटे छे, आ प्रसंगे बारगाम थी एक हज्जार बस्सो लोको आवे छे, अने ग्नान भानू गुरुवर्यना प्रभावना उदये, धर्मनो विजय द्वज फरकी रहयो छे, ते जोईने दरेक धर्म वत्सल भक्तोनू रदये, प्रमोध थी, प्रफुल्लित, प्रमुदित थयाविना रहतू न थी, निव्रुत जीवन थी निज आत्महित सधाये, आत्म कल्यानी साधना थाये, ए प्रयोजन थी आ व्रत लेवामा आवे छे, आ भावनानी समाज द्वारा घणी अनुमोध ना थाये छे, आ प्रसंग थी गुरु उपदेश नो प्रभाव केवो छे, तेनो अन्दाज अनुमान विवेकि जनों स्व प्रसंगे बहनों भावना भावे छे, अध्यात्म तेज नी साथे साथे जेओ श्री नू ब्रह्म तेज पन अलवकिक छे, जेओ अखंड ग्नान तेज थी सूर्य समान छे, अने वीतरागताना शांत रसने वर्साव्वा चंद्र समान छे, एवा हे धर्मपिता, आप श्री जेवा तेजस्वी संतनों भेटो थवो आकाले मुश्केल छे, स्वरूप वीर्यनी खुमारी ने शील रंग थी रंगायला हे जीवन आधार, आप श्रीनी महा प्रतापी छत्रचाया मलवा थी, तेमज पावन उपदेश नू पान करवा थी, अमें बाणकों शील में जीव स्विकारवा तयार्थ है जीए, हे तारणहार आप श्रीनी वानी ना शब्दे शब्द मा स्वरूप साधना ना सूर्वई रहा जे, आप श्रीना रोमे रोम मा उदासीम ता वैराग्य उछली रहा जे, आप श्रीये दिव्य ग्नान प्रभावडे जिन शासनने अनमोल रत्न शणगार छो, आप श्रीये आपना कुलने उजालियूं छे, ने शासननु गवरव धारियूं छे, आप श्री द्वारा थै रहलू मार्ग ना पुनरुद्धार नू अभिव्रुद्धीनू कार्य कोई अलवकिक छे, बस अमे आ दुखत भवसागर तरिये, अ आने आनंद निधान चैतन्यने वरिये ए अभिलाशा छे, ते सुख भंडार शुद्धात्मा हाथ ना आवे, त्या सुधी आप श्रीनी छत्रचाया मा रही, चैतन्यने स्पर्शीने आवती, तेमज तेनी जहांखी करावती आप श्रीनी वानी सामणता रहिये, मन्थन करत रहिये ए भावना छे, आ मंगल प्रसंगे इंदोर्थी प्रतिष्थाचार्य पंडित नाथुलाल जी हर्श व्यक्त करे छे, बाल ब्रह्मचारी ती ठंकर श्री नेमिनाथ और श्री पार्शनाथ के पश्चाथ, श्री महवीर स्वामी का ये तीर्थ काल है, तथा बाल ब् ब्रह्मचारी बंधूं में दिष्ट गोचर हो रहा है। इसी प्रकार, ब्रह्मी सुंदरी और राजमती के आदर्शों को कार्यानवित करने वाली सोनगढ़ में विद्धिमान 20 बाल ब्रह्मचारी बहने तथा युवावस्था में ही ब्रह्मचर अंगिकार करने वाले अन धन्य है पूजश्री स्वामी जी और पूजश्री बहन श्री बहन। अरी ते आवता वर्षे तीर्थंकरोना देश मां सिध्धोना धाम मां ने मुनिवरोनी भूमी मां शुद्ध स्वरूप नो महिमा बतावनार गुरुवर्णा संग मां विचर्शूं एवी भावना भावता भावता विक्रम संबत बेहज्यार बार नू वर्ष पूर्ण थाय भारत मा धर्मकाण वर्तावी पामर जीवोनो धार करनार दिव्य ध्वनी दाता कहान गुरु जैवन्त वर्तो कान गुरुए कादव माति काडियारे कान गुरुए कादव माति काडियारे जड़ा व्याये राजमात द्वार रुडा गुरुवर अही पदार जोरे दे मंदर नानाद कुन्द लावि आहरे दे मंदर नानाद कुन्द लावि आहरे रण सिंगाव गाल्य बड़त मायरुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरुपाने रण सिंगाव थांबल्य आहरे वगाल्य नार एथे कुन्द लुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरु काने एकुन्द कुन्द सोदि आहरे वगुरु काने एकुन्द कुन्द सोदि आहरे तो दिली जो सासन नो थंबरुडा गुरुवर अही पदार जोरे जड़ा व्याये राजमात द्वार रुडा गुरुवर अही पदार जोरे वीरपुत्र एवाकान गुरु पाकी आहरे वीरपुत्र एवाकान गुरु पाकी आहरे तेरे सुना व्यायो मनात्वरु परुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरु काने भारत ने जगारी उहरे जागो जागो ए उंगता अंदर उडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरु काने तीदा तम बतावी ओरे गुरु काने तीदा तम बतावी ओरे रोप्याचे मुप्ती के राथम बढ़ुडा गुरुवर अही पदार जोरे चैतन्या चक्री कान गुरु ए रे खोल्या दिव्या ध्वानी नारह त्यरुडा गुरुवर अही पदार जोरे तेने जोई जोई अंतर उबराय रुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरुना रदये जीने स्वर्य वसिर यारे गुरुना सीरे जीने स्वर्य नोहात रुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरुते वकरत नात्रय मागतारे एतो लडी लडी लागे पायरुडा गुरुवर अही पदार जोरे एतो लडी लडी लागे पायरुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरु राजनी से वारदये वसोरे ए गुरु राजनी से वारदये वसोरे वतो वतो ए गुरुत्री कालरुडा गुरुवर अही पदार जोरे गुरु कान भक्ती मुझ अंतरे ए गुरु कान भक्ती मुझ अंतरे जे थी पामु कोण स्वरु परुडा गुरुवर अही पदार जोरे कान भुरुवर अही पदार जोरे ए रुडा गुरुवर अही पदार जोरे कान भुरुवर अही पदार जोरे कान भक्ती मुझ अवर्ण इतन भ nosso है आही करे देखा जोरे